खबर है कि टाइटानिक अमलबा दिखाने गई जो टाइटन पंडुब्बी गायब हुई थी उसमें ऑक्सिजन खत्म हो चुकी होगी औस्टेलिया की एक न्यूज वेबसाइट ने इसका दावा किया और कहा कि जो पंडुब्बी पिछले पांच दिन से लापता है उसमें ऑक्सिजन नहीं बची होगी जिसकी वज़े से पंडुब्बी में सबार पांचों और अपतियों की जान मुश्किल में फस गई क्योंकि जैसे जैसे समय बीत रहा है उनकी जान पर खत्रा बढ़ता जा रहा है अलगि पंडुब्बी की तलाश अब भी जारी है लेकिन कई दिनों की तलाश के बावजूद अब तक टाइटन पंडुब्बी का पता नहीं चल पाया एक रोज पहले ही ये दावा किया गया था कि पंडुब्बी में सिर्फ 90 गंटे की ऑक्सिजन बची थी और उसके लापता होने के बाद 90 से ज़्यादा गंटे बीच चुके हैं कबर ये भी आई थी कि पंडुब्बी में रखा खाने पीने का सामान भी खत्म हो चुका होगा और पंडुब्बी में आक्सिजन खत्मोने की ख़बरों के बीच पच्चिमी मीडिया ने दावा किया कि फ्रांस ने टाइटन पंडुब्वी को ढूड़ने के लिए एक गहराई में जा सकता है और इस रोबॉट का नाम विक्टर 6000 है पश्चिवी मीडिया के मताबिक ये रोबॉट समुद्र में 20,000 फीट तक की गहराई में जा सकता है जबकि टाइटानिक का मलबा 12,500 फीट की गहराई में ही है जिसका मतलब एक रोबॉट टाइटेनिक के मलबे स भी जादा गहराई में जाकर पंडुबी का पता लगा सकता है बताया गया कि ये रोबॉट किसी भी तरह की केबल काटने और पानी के अंदर फसे हुए जहाज को छुडवाने में सक्षम है जो एक दिन पहले टाइटन पंडुबी की तलाश में जुड़ गया लेकिन उस प पंडुबी में ऑक्सिजन खत्म होने की भी खबर आ गए और दावा ये किया जा रहा है कि 90 घंटे से जादा का वक्त वीच जाने के बाद अब उनके पास खाना भी नहीं बचा होगा एक रिपोर्ट के मताबिक टाइटन पंडुबी सिर्फ 20 फीट लंबी और 9 फीट चोड गया और इसलिए ये दावा किया गया कि इस छोटी सी पंडुबी से जाने का फैसला ही गलत था आलंकि इस टाइटन पंडुबी से पहले भी टाइटानिक के मलबे तक लोग पहुंच चुके हैं लेकिन इस बार समंदर में उतरने के बाद से ही ये पंडुबी लापता है